हेलो बच्चों, आज हम करेंगे प्रश्नावली आठ दशमलव दो प्रश्न संख्या तीन।
प्रश्न संख्या तीन में हमें दिया हुआ है टेंजेंट ए जमा बी बराबर है वर्गमूल तीन, टेंजेंट ए घटा बी बराबर है एक बटा वर्गमूल तीन। ए जमा बी है उसका मान जीरो से बड़ा है और नब्बे या नब्बे से छोटा है और ए बड़ा है बी से, तो हमें ए और बी का मान निकालना है। अब यहाँ से देखते हैं, सबसे पहले हम टेंजेंट ए जमा बी बराबर दिया हुआ है वर्गमूल तीन। वर्गमूल तीन होता है टेंजेंट साठ का मान, टेंजेंट साठ डिग्री बराबर होता है वर्गमूल तीन, तो वर्गमूल तीन को हम ले सकते हैं टेंजेंट साठ डिग्री। अब यहाँ से टेंजेंट ए जमा बी बराबर हो गया टेंजेंट साठ डिग्री, यहाँ से ये हट जाएगा, हमारे पास बचेगा ए जमा बी बराबर साठ, समीकरण नंबर एक। इसी प्रकार टेंजेंट ए घटा बी बराबर दे रखा है एक बटा वर्गमूल तीन। अब एक बटा वर्गमूल तीन टेंजेंट में किसका मान होता है? टेंजेंट तीस डिग्री होता है एक बटा वर्गमूल तीन, तो एक बटा वर्गमूल तीन को हमने लिख लिया टेंजेंट तीस, यहाँ से ये हट जाएगा, हमारे पास आ जाएगा ए घटा बी बराबर तीस डिग्री। ये इक्वेशन या समीकरण नंबर दो हो जाएगी। दोनों समीकरण को हम जोड़ देंगे, एक व दो को जोड़ने पर जोड़ेंगे हम तो यहाँ से बी से भी कट जाएगा, ए जमा ए दो ए बराबर साठ जमा तीस नब्बे, ए का मान यहाँ से हो जाएगा नब्बे बटे दो पैंतालीस। ए अगर पैंतालीस है तो बी कितना आएगा? समीकरण नंबर एक या दो में रख देंगे हम, हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं बी का मान, ए का मान पैंतालीस, तो बी हो जाएगा साठ घटा ए, बी हो जाएगा साठ डिग्री घटा ए, यानी साठ डिग्री घटा ए है हमारा पैंतालीस, तो यहाँ से बी का मान आ जाएगा पंद्रह डिग्री। ए और बी के मान आ गया हमारे पास पैंतालीस और पंद्रह, ये हमें इसके अंदर मालूम करना है। अब देखो यहाँ पर ए का मान बी से बड़ा है, ए पैंतालीस से बी पंद्रह है, ए और बी को जोड़ेंगे हम तो हमारे पास आएगा साठ, तो यहाँ पर ए और बी जीरो से बड़ा है, साठ है वो जीरो से बड़ा होता है और नब्बे से क्या है छोटा, तो इन दोनों शर्तों को ए और बी के ये मान पूरा करते हैं, तो ए हो जाएगा पैंतालीस डिग्री और बी हो जाएगा पंद्रह डिग्री। प्रश्न संख्या चार में हमें सत्य और असत्य बताना है और अपने उत्तर की पुष्टि करनी है। इसका फर्स्ट पार्ट है साइन ए जमा बी बराबर साइन ए जमा साइन बी।
क्या साइन ए जमा बी बराबर होगा साइन ए जमा साइन बी? इसकी हमें जांच करनी है। तो हम पहले ए और बी के कोई मान ले लेते हैं। जैसे हमने मान लिया ए का मान तो ले लिया तीस डिग्री और बी का मान हमने ले लिया साठ डिग्री। रख के देखते हैं यहाँ पर, पहले इसको लेते हैं हम बाएं पक्ष को, साइन ए जमा बी तीस जमा साठ डिग्री, ये हो जाएगा साइन नब्बे डिग्री। अब साइन नब्बे का मान होता है एक। अब लेंगे हम दाएं पक्ष को, साइन ए जमा साइन बी, इसके अंदर मान रखेंगे। ए का मान है तीस, साइन तीस डिग्री जमा साइन बी, बी है साठ डिग्री। साइन तीस का मान होता है एक बटा दो जमा साइन साठ का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो, लघुत्तम लेंगे दो, ये हमारे पास आएगा वर्गमूल तीन जमा एक। वर्गमूल तीन का मान होता है एक दशमलव सात तीन जमा एक बटे दो, दो दशमलव सात तीन दो बटे दो, ये आएगा हमारे पास। इसको जब हल करेंगे तो हमारे पास एक दशमलव कुछ आएगा, यानी कि ये बराबर नहीं है एक के, जबकि हमारा बायां पक्ष था एक के बराबर और ये आया एक से बड़ा, तो दोनों पक्ष बराबर नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा असत्य। तो ये हो जाएगा फर्स्ट पार्ट असत्य, साइन ए जमा बी बराबर नहीं हो सकता साइन ए जमा साइन बी। सेकंड पार्ट है कि साइन थीटा का मान बढ़ता है जैसे जैसे थीटा बढ़ेगा, जैसे जैसे थीटा बढ़ेगा साइन थीटा का मान भी बढ़ेगा। देखो यहाँ पर हम थीटा की वैल्यू पहले ले लेते हैं ज़ीरो डिग्री, तो थीटा की वैल्यू ज़ीरो के लिए साइन थीटा का मान यानी साइन ज़ीरो का मान क्या हो जाएगा ज़ीरो। फिर हम लेते हैं थीटा की वैल्यू तीस डिग्री, थीटा तीस के लिए साइन तीस का मान क्या होगा, साइन तीस का मान हो जाएगा एक बटा दो। फिर हम लेते हैं थीटा की वैल्यू पैंतालीस डिग्री, इसके लिए साइन थीटा या साइन पैंतालीस कितना हो जाएगा एक बटा वर्गमूल दो। फिर हम लेते हैं थीटा की वैल्यू साठ डिग्री, इसके लिए हमारा साइन थीटा हो जाएगा वर्गमूल तीन बटे दो। थीटा की वैल्यू हमने ली नब्बे डिग्री, इसके लिए हमारा साइन थीटा या साइन नब्बे हो जाएगा एक। तो देखो यहाँ पर वैल्यू जीरो शुरू हुई थी, जो मान है वो साइन थीटा का वो क्या हो रहा है बढ़ रहा है, जीरो फिर एक बटा दो फिर एक बटा वर्गमूल दो फिर वर्गमूल तीन बटा दो फिर एक। जैसे जैसे थीटा का मान बढ़ रहा है साइन थीटा का मान भी बढ़ रहा है, जीरो से लेकर के एक तक, ये हो जाएगा सत्य।
तीसरा पार्ट है कि जैसे थीटा की वैल्यू बढ़ेगी वैसे ही कोस थीटा की वैल्यू भी बढ़ती है। थीटा का मान हम पहले लेते हैं जीरो, कोस थीटा हमारे पास हो जाएगा एक, कोस जीरो होता है एक। थीटा का मान हमने लिया नब्बे डिग्री, तो कोस थीटा यानी कोस नब्बे हो जाएगा जीरो। तो यहाँ जैसे थीटा का मान बढ़ेगा कोस थीटा का मान घटता जाएगा, तो ये हो जाएगा असत्य। आप यहाँ पर थीटा का मान लेके देख लो, कोई भी साठ लेके देख लो, तो कोस थीटा यानी कोस साठ हो जाएगा एक बटा दो। देखो यहाँ पर एक था, फिर एक बटा दो, फिर जीरो। तो जैसे जैसे थीटा का मान बढ़ेगा कोस थीटा का मान घटता जाएगा। चौथा पार्ट है कि साइन थीटा बराबर होता है कोस थीटा। थीटा के सभी मान के लिए साइन थीटा और कोस थीटा क्या होते हैं, बराबर। ये भी क्या है, असत्य है। क्यों असत्य हम चेक करेंगे। देखो सिर्फ थीटा का मान हमारे पास है पैंतालीस डिग्री, तो साइन पैंतालीस और कोस पैंतालीस का मान दोनों होते हैं बराबर। बाकी थीटा का मान अगर जीरो है तो भी साइन थीटा और कोस थीटा बराबर नहीं होंगे। थीटा का मान अगर हमारे पास है तीस डिग्री तो भी साइन थीटा और कोस थीटा बराबर नहीं होंगे। सिर्फ थीटा बराबर पैंतालीस, उसी के लिए सिर्फ साइन थीटा और कोस थीटा बराबर होते हैं। थीटा के सभी मान के लिए साइन थीटा और कोस थीटा बराबर नहीं होंगे, तो ये भी हो जाएगा असत्य। पांचवा भाग है इसका कि कोट ए अपरिभाषित होता है, ए का मान अगर जीरो हो, यानी कोट जीरो अपरिभाषित होता है। ये तो बिल्कुल सत्य है। क्या ये सत्य है? क्योंकि कोट ए का मान अगर हम निकालेंगे कोट जीरो का मान, तो कोट जीरो आएगा हमारे पास टेंजेंट जीरो का उल्टा, या कह सकते हैं हम कोट जीरो होता है कोस जीरो बटे साइन जीरो डिग्री। अब कोस जीरो हमारे पास है एक और साइन जीरो होता है हमारे पास जीरो, तो एक बटा जीरो क्या होता है, अपरिभाषित। तो ये जो पांचवा पार्ट है, पांचवा भाग है, ये क्या है, सत्य है। ए के मान जीरो के लिए कोट ए हमेशा क्या होगा, अपरिभाषित। तो बच्चों हमारी प्रश्नावली यहाँ पर समाप्त होती है। धन्यवाद।